आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के video में हम बात करने वाले हैं मौलाना आज़ाद कॉलेज के Admission Process 2022 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के video में हम बात करेंगे कि Maulana Azad college का 2022 का एडमिशन शेड्यूल क्या होने वाला है, कौन से डेट से एडमिशन स्टार्ट होगा और कौन सा डेट लास्ट डेट होने वाला है एडमिशन का, Selection Criteria क्या है, subject combination क्या होने वाला है, Fees Structure क्या है, कितना नंबर ऑफ seats है तमाम सब्जेक्ट्स के लिए और कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट डेट है जो आपको फॉलो करना पड़ेगा, कौन से डेट में मेरिट लिस्ट निकलेगा, कब से एडमिशन स्टार्ट होगा, त-, तमाम जानकारी जो है आज के video में आपको details में मिलने वाला है। तो दोस्तों video को पूरा देखें और अगर आप चैनल में नए हैं तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक यूँ ही पहुँचता रहे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हर साल HS का एग्ज़ाम के बाद जो बच्चे कॉलेज एडमिशन के लिए अप्लाई करते हैं तो Maulana Azad college जो है बहुत सारे बच्चों का पहला पसंद रहता है, इसलिए आपको Maulana Azad college में बहुत सारा कंपटीशन देखने को मिलता है। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं इस साल Maulana Azad college में एडमिशन लेने के लिए तो पोर्टल ओपन हो चुका है, तो आप भी अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। उसके लिए आपको Maulana Azad college का ऑफिशियल वेबसाइट में जाने होगा। अगर डेट के बारे में बात करें हम लोग तो 18/7 यानी 18 जुलाई से 12 बजे सुबह से जो है एडमिशन स्टार्ट हुआ है और ये एडमिशन 5 अगस्त को रात 12 बजे तक चलते रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आप 5 अगस्त को रात 12 बजे तक अपना एडमिशन करवा सकते हो, यानी एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो Maulana Azad college का। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Fees Structure के बारे में कि कोर्स का क्या फ़ीस होने वाला है। तो दोस्तों, आप जब Maulana Azad college का वेबसाइट में जाओगे, ठीक हरम्बा चंद्र कॉलेज के तरह जो है इसका भी ऑफिशियल वेबसाइट को बनाया गया है। तो सबसे पहले अगर Fees Structure के बारे में ओपन करो तो आपको यहाँ पे सबसे पहले बता दे कि सबसे कम फीस, जी हाँ दोस्तों, Maulana Azad college का जो है बाकी कॉलेज के मुकाबले में फ़ीस भी जो है वो बहुत कम होता है और बहुत अच्छा फ़ीस होता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। पहले के मुकाबले में जो है फ़ीस बढ़ा है, लेकिन पहले से अभी भी जो है बाकी कॉलेज के मुकाबले में Maulana Azad college का फ़ीस बहुत कम है। तो जब आप यहाँ पे फ़ीस combination में आप देखोगे तो आपको यहाँ मिल जाएगा। आपको अपना सब्जेक्ट देख लेना है, क्या आप ऑनर्स में ले रहे हो, आप अरबिक में कर रहे हो, बंगाली में कर रहे हो, पॉलिटिकल साइंस में कर रहे हो, इंग्लिश में कर रहे हो, तो सब का जो है आपको फ़ीस मिल जाएगा कि ऑनर्स के साथ आप जनरल में क्या लोगे। जैसे आप, अ, अरबिक ऑनर्स लोगे या इंग्लिश ऑनर्स आप लेना चाहते हो तो इंग्लिश के साथ अगर आप पर्शी, अ, हिस्ट्री और बंगाली लोगे तो आपका कितना फ़ीस है, अगर आप इंग्लिश के साथ हिस्ट्री और फिलॉसफी लोगे तो आपका कितना फ़ीस पड़ेगा। ऐसे करके आपको दोस्तों पूरा Fees Structure पता चल जाएगा और आपको जो भी सब्जेक्ट लेना है आप उसका फ़ीस देख सकते हो कि उसका फ़ीस एक सेमेस्टर का कितना पड़ेगा।
उसके बाद दोस्तों आपको Selection Criteria दिया हुआ है। आप जो भी सब्जेक्ट में बीए ऑनर्स में बंगाली में करना चाहते हो, पर्शियन में, हिस्ट्री में, इंग्लिश में, आ, या फिर कोई और भी सब्जेक्ट में, पॉलिटिकल साइंस वगैरह में, या फिर आप बी कॉम बी एस सी में किसी सब्जेक्ट में लेना चाहते हो, तो आपका सबका जो है यहाँ क्राइटेरिया दिया हुआ है कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हो, जनरल हो या फिर ओबीसी हो, तो आपको जो है 40% जो है ओवरऑल परसेंटेज चाहिए, और जो सब्जेक्ट में आप ऑनर्स लेना चाहते हो उसमें फिर 30% होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, हर सब्जेक्ट का कहीं कहीं पे कुछ कुछ अलग है। जैसा बंगाली में आपको मिलेगा अलग, हिस्ट्री में मिलेगा, तो हिस्ट्री वगैरह लैंग्वेज का जो है कम है परसेंटेज, पर आप अगर हिस्ट्री वगैरह में जाओगे तो आपको ओवरऑल परसेंटेज जनरल के लिए 50% और आपको जो सब्जेक्ट में ऑनर्स लेना है उसमें भी 50% होना चाहिए, तभी आपको वो सब्जेक्ट मिलेगा। तो दोस्तों आपको सबसे पहले अपना देख लेना है कि आप कौन सा सब्जेक्ट लेने वाले हो ऑनर्स में, अगर आप ले रहे हो तो उसका बाद जो है आपको Selection Criteria देख लेना है। जैसा मैथ्स वगैरह में भी थोड़ा ज़्यादा है, ओवरऑल 60% चाहिए आपको, और मैथ्स में भी 60% चाहिए अगर आप मैथ्स में ऑनर्स करोगे तो। वैसे ही जो है फिजिक्स वगैरह का भी है, बीएससी का थोड़ा सा ज़्यादा है। आप जो भी सब्जेक्ट ले रहे हो उसका क्राइटेरिया आपको देख लेना है कि उसका क्या क्राइटेरिया है, तभी आपको फॉर्म फिलअप करना है कोई भी कॉलेज का। ऐसे फॉर्म फिलअप कर दोगे तो आपको तो वेस्ट हो जाएगा, आप समझोगे मेरिट लिस्ट में नाम आएगा पर आप क्राइटेरिया से बाहर हो तो आपका नाम ही नहीं आएगा। उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग सीट के बारे में बात करें तो यहाँ सीट भी दिया हुआ है कि बी ऑनर्स के लिए, बीएससी ऑनर्स के लिए यहाँ पे कितना कितना सीट है, यहाँ तमाम सीट जो है अवेलेबल है और सब कुछ दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पता होगा कि यहाँ पे बी और बीएससी का ही सिर्फ है और बीकॉम के लिए कोई भी इंतज़ाम नहीं है। तो फिर आपको यहाँ पे जो है सीट देख लेना है, जो भी आप सब्जेक्ट ले रहे हो उसमें जनरल का कितना सीट है, एससी का कितना सीट है, एसटी का कितना सीट है, आपको तमाम सीट देख के जो है उसके बाद फिर आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रीन में नज़र आ गया सब सब्जेक्ट का सीट। अगर आपको अप्लाई करना है तो वहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन आएगा वेबसाइट में, आप वहाँ से कर सकते हो दोस्तों। और जिस भी दिन आपको मेरिट लिस्ट निकलेगा 6 अगस्त से 16 अगस्त का बीच में, तो जैसे जैसे मेरिट लिस्ट आता रहेगा, जैसे जैसे आपका नाम रहेगा वैसे वैसे आपका एडमिशन होता रहेगा। तो दोस्तों ये था Maulana Azad college का फुल डिटेल। अगर आप भी एप्लीकेशन डालना चाहते हो तो दोस्तों वहाँ पे एप्लीकेशन नाउ का ऑप्शन है वेबसाइट में, आप अपना फ़ोन से भी कर सकते हो या साइबर से भी एडमिशन करा सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का video आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों आपको video पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ video को शेयर ज़रूर करें। और अगर हमारे चैनल में आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन, जो भी नया video आएगा उसका नोटिफिकेशन ऐसे ही मिलता रहेगा। और दोस्तों अगर आपको एडमिशन से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप कमेंट में भी पूछ सकते हो, या फिर मेरा Instagram आईडी और Facebook आईडी जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप मुझसे Facebook और Instagram में भी पूछ सकते हो एडमिशन से Related कोई भी सवाल हुआ तो। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए video के साथ।